आइए सुनते हैं कार्यक्रम Kisan Ki Baat.
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं अठारह से चालीस वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना, अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
स्वागत है आप सभी किसान भाइयों का हमारे कार्यक्रम में जिसका नाम है Kisan Ki Baat. और आज मैं हूं रजनी इस कार्यक्रम में और मेरे साथ है मेरे सहयोगी और स्वीकार करिए हमारा नमस्कार।
विनोद कुमार। नमस्कार।
नमस्कार विनोद जी, आज के मौसम की बात कर लें क्योंकि दिल्ली का मौसम बहुत ही सुहावना बना हुआ है और हो सकता है कि ये शहर के लोगों के लिए थोड़ी परेशानी पैदा करे, लेकिन हमारे किसान भाई इस समय बहुत ही खुश हैं इस बारिश से, क्योंकि ये जो बारिश है उनके खेतों, उनकी फसलों के लिए बहुत ही लाभदायक है।
बिल्कुल सही कहा आपने रजनी। और देखो इसमें एक चीज़ है, ये जो टाइम आता है इस टाइम पे जैसे हमारे फल वर्गीय हैं या फिर हमारी जो बेल वाली सब्जियां हैं और जो हमारी परंपरागत खेती है, तो इन सभी में ये जो हल्की बूंदाबांदी है, आप ये मान के चलें कि ये सोने पे सुहागे वाली बात होती है इस टाइम पे।
जी जी। बिल्कुल विनोद जी, और किसान जो हमारे अन्नदाता हैं और वही हमारे देश के भाग्य विधाता भी हैं। ऐसे में भारतीय किसानों को खेती बाड़ी से जुड़ी हर जानकारी हम अपने इस कार्यक्रम के जरिए देते हैं, जो कि एक लाइव इन प्रोग्राम है जिसमें हमारे श्रोता हमसे जुड़ भी सकते हैं फोन कॉल के जरिए।
हम्म बिल्कुल।
और सबसे जरूरी बात जो है वो आज का विषय, हम बता दें कि आज का विषय क्या है। तो विनोद जी, हमारे श्रोताओं को आप बताएं कि क्या है आज का।
आज का हमारा विषय रहेगा कीनू और नींबू के बगीचों की देखभाल। और इसमें अगर आपको डॉक्टर साहब से कोई भी अपना सवाल जानना है या पूछना है तो उसके लिए आप जो दिल्ली का नंबर है यहाँ का दो तीन चार दो एक छः जीरो आठ, और दिल्ली से बाहर के जो श्रोता हैं वो जीरो एक एक लगाना ना भूलें। नंबर एक बार फिर बता देते हैं, जीरो एक एक दो तीन चार दो एक छः जीरो आठ।
और विनोद जी, यहाँ पे एक सबसे ज़रूरी बात यह भी है कि जो नींबू वर्गीय पौधे होते हैं, फल होते हैं, ये औषधीय गुण से तो भरे होते ही हैं और ये हम आम लोगों के लिए जितने लाभकारी हैं ना, आर्थिक दृष्टिकोण से देखें तो ये किसान भाइयों के लिए तो बहुत ही फायदेमंद हैं।
हम्म।
तो इसलिए आज हम डॉक्टर साहब बात करेंगे Kinoo और नींबू के बागों की देखभाल में और हमारे बीच आज उपस्थित हैं डॉक्टर ए के दुबे, जो प्रधान वैज्ञानिक फल विभाग संभाग भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली से।
बिल्कुल। हम्म।
स्वागत है डॉक्टर साहब आपका हमारे इस कार्यक्रम में। और अब हम अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं विनोद जी, और डॉक्टर साहब आपकी तरफ हम रुख करेंगे और जो सबसे पहला सवाल हमारे किसान भाइयों की तरफ से वो ये है कि अगर कोई किसान भाई नींबू वर्गीय जो ये फल है, नींबू या Kinoo, इसके बाग अगर मतलब वो करना चाहते हैं, खेती करना चाहते हैं, तो किस तरह से क्या-क्या तैयारियां करनी चाहिए और कौन सा समय है जो उपयुक्त होगा इसके लिए?
हाँ।
बहुत सही प्रश्न है, क्योंकि इस समय जैसा आपने अपने शुरुआती बात में कहा है कि मौसम बहुत अच्छा है, बारिश हो रही है और फल जो भी हमारे पत्ती ना झाड़ने वाले फल होते हैं उनके लिए रोपण का ये सबसे उपयुक्त समय होता है।
जी।
तो मैं किसान भाइयों के यहाँ बताना चाहूँगा कि अगर कोई किसान भाई Kinoo या नींबू, नींबू में दो भी दोनों प्रकार के आ जाते हैं।
हम्म।
एक लेमन होता है जिसको हम अचार में प्रयोग करते हैं, दूसरा कागजी नींबू होता है जो हम लोग घर में सलाद वगैरह में खाते हैं, वो खट्टा ज़्यादा होता है और लोग उसका घर में बहुत प्रयोग करते हैं।
हम्म। लाइम। हम्म।
तो अगर इनकी बागवानी कोई करना चाहता किसान भाई, अगर बागवानी करना होगा तो उन्होंने प्लान बना लिया होगा कि हम इस साल बाग लगाएंगे।
बिल्कुल।
अब प्रश्न ये आता है, इसमें बाग लगाने से पहले जो उनको दो तीन चीज़ें देखनी पड़ती हैं, वो ये देखनी ज़रूरत है कि आपकी जो मृदा है वो समतल होना चाहिए और उसमें जल निकास की उचित व्यवस्था होना चाहिए।
जी।
नींबू वर्गीय फल अगर हम बात करें, अगर सारे फल की बात कर लें, उसमें Kinoo भी शामिल है, खट्टे नींबू भी शामिल है, मीठा नींबू भी शामिल है, तो उसमें जो भी ज़मीन की गहराई जरूर किसान भाई चेक कर लें कि ज़मीन की गहराई अगर पाँच फुट या उससे ज़्यादा है तो किसान भाई वहाँ नींबू वर्गीय फलों की खेती विशेष तौर की Kinoo और नींबू की कर सकते हैं।
हम्म।
जी।
इसके अलावा जैसा मैंने बताया उचित जल निकास, क्योंकि इसमें एक रोग लगता है फाइटोप्थोरा। फाइटोप्थोरा की जो समस्या होती है वो वही होती है, जब पानी का जल भराव होगा तो फाइटोप्थोरा ज़्यादा लगेगा।
हम्म। बिल्कुल।
मैंने कि अब उसका प्रबंधन करोगे तो उसमें लागत बढ़ेगी, लागत बढ़ेगी तो इनकी आमदनी कम होगी, तो पहले से ये चीज़ ध्यान रख लें।
जी, जी।
एक चीज़ तो ये हो गई।
बिल्कुल।
दूसरा होता है कि जो मिट्टी है, मृदा है, उसका जो रासायनिक क्रिया है वो क्या होना, उसका पीएच कितना होना चाहिए, उसका ईसी कितना।
हम्म।
तो ये जो किस जो किस्म है जिसकी हम बात कर रहे हैं किन्नू और नींबू की,
जी।
हाँ।
ये लवे लवण के प्रति संवेदनशील होती हैं कि ज़्यादा लवणीय मृदा है या लवणीय पानी है,
हम्म।
जी।
पानी में अगर नमक ज़्यादा है, मिट्टी में नमक ज़्यादा है, तो वहाँ पर ये इसकी बागवानी नहीं हो सकती। तो इसके लिए ध्यान रखें कि अपना मिट्टी की जांच करा लें लगाने से पहले। अगर इसका पीएच मान सात दशमलव दो, सात दशमलव चार के करीब है तो नींबू वर्गीय फल जैसे किन्नू है और नींबू की खेती की जा सकती है।
मतलब जहाँ पे उपजाऊ मिट्टी है वही उसी खेत में हम करें। अगर हमें कहीं भी हल्का सा सफ़ेदपन या नोनी जिसको बोल देते हैं लगता है
हाँ, नमकीन हो तो वहाँ पे हम ये देख लें हल्का, मतलब हमने एक मानक बताया सात दशमलव चार तक अगर पीएच मान है, पीएच मान,
तो मृदा जांच उससे पहले हमें करवा लेनी चाहिए।
जी, जी।
और इसी तरीके ईसी अगर एक दशमलव दो रेशियो में अगर हम लेते हैं और वो जीरो दशमलव पाँच से कम है तो हम नींबू वर्गीय फलों की खेती वहाँ कर सकते हैं।
हम्म।
एक चीज़।
बिल्कुल।
दूसरी चीज़ मान लो अब इसके बाद पानी सिंचाई की आवश्यकता पड़ेगी तो सिंचाई में भी चेक करा लें, अगर आपका पानी में सात सात सौ पचास मिलीग्राम पर लीटर से साल्ट अगर कम है तो आप नींबू वर्गीय फलों की, किन्नों की या नींबू की खेती वहाँ पे कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तो बात ये रही है कि पहले आपको क्या सावधानियाँ बरतना है।
तो सामान्य ये पहले करना है, मृदा की जांच करानी है, पानी का जांच कराएं हम।
अब हाँ, अब दूसरा प्रश्न ये आता है कि गड्ढे खोदने की बात है,
हम्म।
जी।
तो ये हमारा जो भी ग्रुप है इसके लिए आप पचहत्तर गुणा पचहत्तर गुणा पचहत्तर सेंटीमीटर के गड्ढे खोद सकते हैं। और खोदते समय ये जरूर ध्यान रखें कि जो भी हमारी मिट्टी की उर्वरा शक्ति होती है वो ऊपर की सतह पे ज़्यादा होती है, तो हम कोशिश यही करेंगे कि हम नीचे की मिट्टी निकाल देंगे, ऊपर की मिट्टी में बराबर मात्रा में सड़ी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट, ध्यान रखें कि सड़ी जरूर, मतलब सड़ी होनी चाहिए,
शक्ति हाँ। हम्म। तैयार खाद
जी, जी।
अदरवाइज उसमें दीमक का प्रकोप होने की पूरी संभावना रहेगी।
बिल्कुल। बहुत जल्दी आ जाएगा, बिल्कुल सही।
जी।
तो इस तरीके से गड्ढे भर दें, बारिश हो रही है, बारिश में गड्ढे बैठ जाएंगे। फिर जो प्रमाणिक नर्सरी है वहाँ से देखो, किन्नों की कोई किस्म नहीं है, किन्नों अपने आप में किस्म है, तो
हम्म।
जी।
जो भी प्रमाणिक नर्सरी है वहाँ से किन्नों कह के पौधे ला सकते हैं। ध्यान देने की बात यह है कि वो बडेड प्लांट होने चाहिए, बीजू नहीं होने चाहिए। बडेड प्लांट में फल जल्दी आ जाते हैं। नींबू का बीजू पौधा आप ले सकते हो, उसमें पॉलीमरियानी बहुत ज़्यादा होती है तो न्यूसलेस सीडलिंग होती है, तो जल्दी वो जम जाएंगे। लाने के बाद नींबू में कटाई छटाई करने के बहुत कल्ले आएंगे, और जो किन्नो है उसमें यह देखना कि बड के नीचे अगर कोई कल्ला आ रहा है तो उसको जरूर तोड़ दें, अन्यथा क्या होगा चार साल बाद पता चलेगा या ये जो नीचे से निकल गया है तो खाने वाला नहीं है।
जी। हुँ।
तो ये जरूर ध्यान रखें किसान भाई।
कल्ले ही उसमें कल्ले ही कल्ले अलग
जी, जी, जी।
हाँ, तो किन्नों की बड जो ऊपर लगी है
से आ गए। हम्म।
जी।
उसको नियंत्रण उसको देखते रहें और देखने के बाद उसको नीचे कल्ला अगर आ रहा है उसको हटा दें। इसमें मैं किस्में बताना चाहूँगा, जैसे हमारे संस्थान ने भी दो किस्में बताई निकाली हैं,
हम्म।
जी, जी।
पूसा उदित, पूसा अभिनव, ये तो हैं कागजी नींबू की।
जी, जी।
इसके अलावा जो लेमन की अब बात करें, अगर किसान भाई कोई अचार वाला नींबू लगाना चाहता है जो मई जून में पक जाता है, तो
हम्म।
जी, जी।
उसकी एक कागजी कला मेरी किस्म है, पुरानी किस्म है। एक अभी हमने Pusa seedless one, Pusa lemon one करके एक नई किस्म निकाली जो भी बहुत अच्छी किस्म है, कागजी कला पंद्रह दिन पहले पकती है, उसको भी किसान भाई लगा सकते हैं।
हम्म।
तो किन्नू और नींबू में ये किस्म है जो बहुत अच्छी चली। इसके अलावा अगर कोई एनसीआर के बाहर का है या दूर का है तो इसके अलावा
तो किसान भाई
जी, जी।
विक्रम है, प्रेमालिनी है, जाई साई सरबती है, बालाजी बहुत अच्छी किस्म है। लेकिन इन सब किस्म को जैसे आप अपने जो लोकल क्षेत्र हैं वहाँ से भी आपको इनकी परफॉर्मेंस देखनी पड़ेगी कि अगर आपके क्षेत्र में बालाजी की अच्छी
उसके बाद ही हमसे लेकिन जो अपना दिल्ली के आसपास के किसान हैं तो क्या इनको ये जो किस्म है ये अभी इनको तैयार मिल सकती हैं या फिर उसके लिए आवेदन करना होता है पहले?
नहीं, सब जगह आवेदन की नहीं, जैसे नर्सरी कई प्रकार की होती हैं, हमारी कुछ भारत सरकार की हैं, कुछ प्रदेश सरकार के विभागों में नर्सरी हैं, कुछ नर्सरी प्राइवेट के सेक्टर में भी हैं,
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल वो बहुत
जी।
तो वो उनका अपना अपना सबका प्रोसीजर है कि कोई बुकिंग करवाता है जिसके पास पौधों की सप्लाई कम होती है और कोई डायरेक्ट पे भी दे देता है,
बहुत है। हम्म। डायरेक्ट भी।
जी।
वो शर्त है। लेकिन आप कहीं से भी लें, लेकिन वो नर्सरी प्रमाणिक नर्सरी होनी चाहिए जिससे आप आज किन्नो लगाएं तो चार साल बाद जब उसमें तीन साल बाद फल आए तो वो किन्नो ही निकले।
किलो ही निकले।
तो वो किस्म का ध्यान रखें और वहाँ से किसान भाई पर्ची जरूर लें कि उन्होंने जो किस्म ले रहे हैं वो किस्म उस पर लिखी
जी, जी, जी।
लिखित में वहाँ से ज़रूर ले लें, सही बात।
लिखी होनी चाहिए कि हाँ भाई हम ये पौधा दे रहे हैं। तो कल को कोई अगर उसमें कमी निकलती है तो किसान भाई
तो दावा करने के लिए वो हमारे पास उसका ही प्रमाण होना चाहिए।
जी, जी।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, यहाँ ये भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जैसे किसान भाई जो जब बागवानी की तैयारी में रहते हैं तो जब पौध की तैयारी करते हैं उस समय पौध का सही विकास हो, इसके लिए क्या कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए उन्हें?
है एक्चुअली में ये उनको वहीं देखना है जैसे जिस नर्सरी में लेना है, क्योंकि ये थोड़ा तकनीकी विषय हो जाता है कि जब हम पौध तैयार करते हैं तो उसमें हमारे जो एक्सपर्ट माली होते हैं या एक्सपर्ट तकनीशियन होता है,
जी, जी। जी। हम्म, हम्म।
हम्म।
उनकी देखरेख में हम कटिंग है, बडिंग है, ग्राफ्टिंग है, जो भी हमारी जो मेथड्स हैं उनको जिस फल के लिए होता है उसको करते हैं। तो एक तो जहाँ किसान भाई लेने जा रहे हैं, जिस नर्सरी से लेने जा रहे हैं, वहाँ उनको देखना है कि जिस वातावरण में ये पौधे तैयार किए गए हैं वो वातावरण कैसा है। वहाँ पे देखो सबसे इम्पोर्टेंट जो मुख्य बिंदु है वो देखना चाहिए कि कहीं जो पौधा वो ले रहे हैं वो रोग ग्रसित तो नहीं है,
जी। बिल्कुल।
बिल्कुल।
उसमें कोई
तो डॉक्टर साहब इसमें
बिल्कुल।
मृदा जनित रोग तो नहीं लगा
बिल्कुल हम्म।
जी।
हुआ या कोई वायरस तो नहीं लगा हुआ।
जी, जी।
ये बहुत इम्पोर्टेंट, क्योंकि आपके क्षेत्र में नहीं होगा कोई रोग, लेकिन जब आप किसी नर्स, ऐसी नर्सरी से पौधे ले आओगे जहाँ पे फाइटोफ्थोरा के जीवाणु साथ में आएंगे
बिल्कुल।
जी,
तो
साथ में आ गए।
जी, जी।
आपके जो एरिया है उसमें भी धीरे धीरे वो फैल जाएगा।
बिल्कुल।
तो ये किसान भाई वैसे ये है कि प्रमाणिक नर्सरी वाले ये ध्यान रखते हैं कि वो अपनी ज़मीन का आ, वो करते रहते हैं, टेस्टिंग करते रहते हैं कि इनमें कोई बीमारी तो नहीं है, रोग नहीं है।
हम्म।
और कई हमारी पौधशालाएं हैं जो रोग मुक्त पौधे देती हैं,
हम्म।
रोग मुक्त पौधे
बिल्कुल।
तो ज़्यादातर वो नर्सरी का चुनाव करें।
देते हैं। बिल्कुल। और नर्सरी में आजकल एक समस्या और है, जैसे नेमाटोड है, बहुत बड़ी समस्या है कि जो छोटे पौधे हैं साथ ही आ जाती है,
नहीं, वही वही है, अगर आपके क्षेत्र में नहीं है, अगर आपके क्षेत्र में
हम्म हम्म हम्म।
नहीं है तो वो हाँ वो वो आ जाते हैं।
नहीं है और आप किसी ऐसी नर्सरी से ला रहे हैं तो आपके क्षेत्र में वो आ जाएगा, तो वो ध्यान देने की बात है, क्योंकि ज़्यादातर समस्याएं होती नहीं हैं, वो समस्याएं बाहर से आ जाती हैं, जो किसी दूसरे क्षेत्र की बीमारी है वो हमारे क्षेत्र में भी आ जाएगी।
बिल्कुल। तो इसके लिए तो फिर डॉक्टर साहब सबसे बढ़िया ये है कि जिस किसान भाई ने अपना मन बना रखा है कि भाई हमें कोई भी बागवानी का काम अगर करना है तो सबसे पहले उनके जो आसपास में कृषि विज्ञान केंद्र हैं वहाँ जाएं, कौन-कौन सी किस्में हमारे क्षेत्र में कामयाब होती हैं या हमारे क्षेत्र के अनुसार कौन सी किस्में अच्छी हैं, तो उनका ही वो चुनाव करें और कोशिश ये रखें कि भाई जो कृषि विज्ञान केंद्र है उनसे ही हम कहीं ना कहीं जो प्रमाणित नर्सरियां
जी बिल्कुल।
नहीं, ये हाँ, कृषि विज्ञान केंद्र खोले इसीलिए गए जो किसानों को सीधा फायदा करें, लेकिन वैज्ञानिक तकनीकी ज्ञान का वो कहीं से भी ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं।
हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
जब पौध लगा लेते हैं कोई रोज़ जो उन्हें डेली डेली जो समस्या का सामना करना पड़ता है उसके
हम्म हम्म हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
लिए कृषि विज्ञान केंद्र से वो हमेशा सहयोग लेते रहें। वहाँ पे विषय विशेषज्ञ बैठते हैं जो आपके उसको जो भी हाँ जो भी आपकी समस्या होगी नींबू वर्गीय फलों में, Kinoo में या नींबू में, उसका
क्षेत्र का मतलब ज्ञान रखते हैं वो। बिल्कुल। हम्म
हम्म हम्म हम्म।
वो निदान आपको बता सकते हैं। और जब समस्याओं का किसान भाई समय से निदान करेंगे तो एक तो ये होगा उनका खर्चा कम आएगा,
बिल्कुल।
हम्म।
दूसरा ये उत्पादन बढ़ेगा। तो इसलिए संपर्क में रहना बहुत ज़रूरी है।
जी जी। हाँ, तो विनोद जी यहाँ पर ये बात भी बहुत ज़रूरी है कि जब बात हो रही है कि सही समय पर समस्या का निदान हो जाए, जब पौध लगा लेते हैं डॉक्टर साहब, और खास करके इस मौसम में जब पौधरोपण करते हैं तो खरपतवार की समस्या बहुत ज़्यादा किसानों के सामने होती है।
बिल्कुल, ये ये समय इस समय तो इसे विशेष तौर से जैसे बारिश का मौसम है और इस समय खरपतवार बहुत ज़्यादा वृद्धि भी करते हैं, बहुत ज़्यादा संख्या में उगते भी हैं।
ये समस्या आम
जी।
तो जैसे जब हम बात कर रहे हैं नींबू वर्गीय विशेष तौर से Kinoo और
और नींबू
कीनू और नींबू। जी
मौसमी की,
होगी।
जी जी।
तो खरपतवार का जो जो नुकसान होता है वो मैं किसान भाइयों को बता दें, उससे उनको समझ में आएगा कि खरपतवार का नियंत्रण करना कितना ज़रूरी है।
जी।
क्योंकि कुछ कीट होते हैं जो नुकसानदायक होते हैं, वो खरपतवार में छुपते हैं।
जी।
हम्म तो वो क्या करेंगे, जैसे हम उदाहरण दें फल मक्खी का,
जी जी।
हम्म।
जी।
फल चूसक कीड़ा का, तो ये क्या करते हैं, अभी जैसे Kinoo है या नींबू, इसमें वो अपने अंडा देगी, अंडा देगी तो वो फल सड़ जाएगा, तो फल गिरने की समस्या शुरू
हम्म। जी।
ज़्यादा बिल्कुल।
हो जाएगी। और ये छुपती कहाँ है, ये खरपतवार में छुपती है।
खरपतवार।
तो खरपतवार का नियंत्रण इसलिए जरूरी। दूसरा क्या, कई खरपतवार जो ऐसे कीट को अभी संरक्षण करते हैं जो वायरस फैलाते हैं।
हम्म।
जी जी।
तीसरा ये है कि जो भी आप पोषक तत्व प्रबंधन कर रहे हो बाग में, तो उसमें ये भी भागीदारी इनकी भी हो रही है।
हम्म।
बिल्कुल।
तो हम तो समझ रहे हैं कि मेरे पौधे को मिलेगा नहीं, उससे आधे से ज़्यादा खरपतवार ले रहे हैं। परिणाम क्या हो रहा, आपका उपज भी कम हो रही है और आपके फलों की गुणवत्ता भी कम हो रही है।
लागत भी और
गुणवत्ता भी कम हो रही है।
तो इसलिए इनका जो नियंत्रण है बहुत ज़रूरी।
लागत भी बढ़ जाएगी।
अब प्रश्न आती कैसे किया जाए, तो देखिए ऐसा छोटे पौधे हैं तो उनमें तो किसान भाई जो आपका जो भी ट्रैक्टर वगैरह है, क्योंकि उनमें बहुत कम जगह होती, बाद बाकी जगह खुली पड़ी होती है,
हम्म।
हम्म।
उससे आप जुताई करवा सकते हैं। अगर किसी का बाग लगा हुआ है, किन्नों का बाग लगा हुआ है या नींबू का बाग लगा हुआ है, तो हम इसी प्रोग्राम में कई बार बताते हैं कि जो हमारे नींबू वर्गीय फल हैं उसमें किन्नौ या वो सरफेस फीडर होते हैं, उनकी जड़ें ज़्यादातर ऊपर होती है, तो उनमें बहुत ज़्यादा ट्रैक्टर से जुताई नहीं करवा सकते, क्योंकि बार बार जड़ें टूटती रहेंगी तो पौधे ना तो पानी उचित मात्रा में ले पाएंगे और ना पोषक तत्व ले पाएंगे।
हम्म। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो उसमें ये ध्यान देने की बात ये कि जो उसका सर्किल होता है, जो पौधे का गोला होता है जहाँ पे जड़ें होती हैं, वो कोशिश करें कि उनमें खरपतवार खुरपी से निकाल लें,
हाँ। छतरी जो है ऊपर गोला है। हम्म।
जी।
हल्की खुदाई करके खुरपी से निकाल लें। और जो पंक्ति के पंक्ति बीच में खरपतवार है
हम्म।
हम्म।
उनमें आप कोई भी रोटावेटर या हल्का ट्रैक्टर जो भी आपके पास हो, हल्का गहराई से उसमें चला दें।
हम्म।
अगर नहीं है, आपके कैनोपी मिल गई है, पौधे
हम्म।
जी।
आपका ट्रैक्टर नहीं चल सकता है, तो कई प्रकार के जो बीड बी खरपतवार नाशी हैं
हाथ से चलने वाले छोटे। हम्म।
हम्म हम्म।
उनका प्रयोग आ, किसान भाई कर सकते हैं। जैसे चौड़ी पत्ता वाला है तो उसमें टू फोर डी का प्रयोग कर सकते हैं,
हम्म।
हम्म।
अट्राजीनिक कर सकते हैं, सिमेजीनिक कर सकते हैं। तो कई प्रकार की वीडीसाइड या खरपतवार नाशी हैं
यह है।
हम्म हम्म हम्म।
वो उपलब्ध हैं, उनका प्रयोग किसान भाई कर सकते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारियां हमारे किसान भाइयों तक पहुंची विनोद जी, और साथ ही इस कार्यक्रम में भी कुछ और अच्छी जानकारियां हम पहुंचाएं अपने श्रोताओं तक, उसके लिए सबसे पहले आइए लेते हैं ये अंतराल, उसके बाद अपने श्रोताओं को कुछ और जानकारी भी देंगे हम।
हम्म।
अरे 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 अरे, क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना, मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है। और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी, शुद्धता झलकती थी। हाँ, माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी। अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं, आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं, खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं।
सच है?
रे बेटे, <laughs> एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं। हाँ। <laughs>
ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से कार्यक्रम Kisan ki Baat में। मैं हूं रजनी और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी विनोद जी। विनोद जी, अब वक्त है कि कुछ जरूरी जो सूचना या संदेश है वो अपने हम किसान भाइयों और श्रोताओं तक पहुंचाएं।
बिल्कुल।
तो सबसे पहले मैं चाहूंगी कि मैं ये सूचना दे दूं, उसके बाद आप भी कुछ जरूरी इन्फॉर्मेशन जो है हमारे श्रोताओं तक पहुंचाइएगा।
जी।
तो बात करेंगे अपने किसान भाइयों से। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद अपनी कृषि उच्च शिक्षा परियोजना के तहत फसल विज्ञान प्रभाग के सहयोग से फसल सुधार के लिए त्वरित प्रजनन को बढ़ावा देने के लिए तीसरी बार हैकथॉन कृतज्ञ का आयोजन कर रही है। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर के मार्गदर्शन में इस तरह की पहल से सीखने की क्षमता, नवाचार व समाधान, रोजगार क्षमता और उद्यमशीलता, फसल क्षेत्र में वांछित तीव्र परिणाम को बल मिलेगा। साथ ही देश में प्रौद्योगिकी समक्ष समाधानों का अधिक से अधिक अपनाने को बढ़ावा भी मिलेगा। आपको बता दें कि कृतज्ञ का मतलब क्या है, यहाँ पे क्यों इस आयोजन को ये नाम मिला। यहाँ पर क्री से मतलब है कृषि, त से हो गया तकनीक और ज्ञ से ज्ञान। इन तीनों के समायोजन से बना है ये नाम कृतज्ञ। इस प्रतियोगिता में देश भर के किसी भी विश्वविद्यालय या तकनीकी संस्थान के छात्र, संकाय और नवप्रवर्तन और उद्यमी आवेदन कर सकते हैं। साथ ही आप समूह के साथ भी इस कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं। समूह में अधिकतम चार प्रतिभागी ही हिस्सा ले सकते हैं, जिसमें छात्र के साथ एक से अधिक संकाय सदस्य या फिर एक से अधिक नवोन्मेषक या उद्यमी नहीं होंगे। भाग लेने वाले छात्र स्थानीय स्टार्टअप, प्रौद्योगिकी संस्थानों के छात्रों के साथ सहयोग कर सकते हैं और पांच लाख रुपए तक जीत भी सकते हैं। बता दें कि आयोजन के लिए पंजीकरण 26 सितंबर 2022 तक ही होगा। तो ये बहुत ही आवश्यक सूचना थी जो अभी आप लोगों ने सुना है। और अब रुख करेंगे विनोद जी की तरफ। विनोद जी, क्या कुछ कहना चाहेंगे आज की जो जरूरी जानकारी आपके पास है?
रजनी जी, बिल्कुल।
मैं देख रही हूँ आप कुछ बहुत ही तैयारी के साथ बैठे हैं, क्या है आज के आपके पिटारे में?
ये इसमें एक खुशी की बात तो ये है कि जो चीज़ें अभी हमारे यहाँ से विलुप्त हो गई थी, हम बात करेंगे चीता की।
बिल्कुल।
तो देखो, चीता अगर हम बात करें विश्व में तो लगभग सात हज़ार के आसपास इनकी संख्या है, जिसमें से सत्रह ऐसे देश हैं जहां ये पाए जाते हैं, जैसे Algeria, Angola, Botswana, Chad, Iran, Kenya, Malawi, Namibia, दक्षिण अफ्रीका, लीबिया और दक्षिणी सूडान।
जी।
और इसके अलावा 28 देश ऐसे हैं जहां से चीता बिल्कुल विलुप्त हो चुका है। अगर हम भारत की बात करें तो आखिरी बार उन्नीस सौ सैंतालीस में तीन चीते हमारे कोरिया जिले के, मतलब जो यहाँ वहाँ पे एक जो जंगल है वहाँ से मंगाए गए थे, मतलब छत्तीसगढ़ राज्य की बात करें तो।
हम्म हम्म। जी जी जी।
तो आखिरी बार उनका भी वहाँ से शिकार हो गया था। और उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार ने चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया था।
और ये बहुत ही दुख की बात है विनोद जी कि यहाँ पर जिन जो ऐसे जो जानवर हैं जिनकी इतनी इंपॉर्टेंट है हमारे देश में, उसके बाद भी लोग उसकी महत्ता को नहीं समझ रहे, उनका शिकार कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। और देखो, अब फिर सरकार ने इसमें और भी काफ़ी सारे काम किए और उसके बाद अब ये चीज़ें दोबारा हमारे देश में आ रही हैं, बल्कि आ चुकी हैं। और 17 सितंबर 2022 मतलब कल के दिन, जो मध्य प्रदेश का कूनो पालपुर अभ्यारण्य है, वहाँ पे आठ चीता हमारे यहाँ नामीबिया से आ गए हैं, जिनको वहाँ पे कल विस्थापित किया जाएगा, स्थापित किया जाएगा उधर।
जी जी। जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
और आठ चीतों में अगर हम बात करें तो तीन यहाँ पे हमारे पास नर चीता और पांच इसमें मादा चीता हैं, जिनकी उम्र लगभग ढाई साल से लेके पाँच साल के बीच में है।
हम्म हम्म। ये तो बहुत ही खुशी की बात है हमारे सभी देशवासियों के लिए कि जो बाहर से चीता मंगवाए गए हमारे देश में। जाहिर सी बात है अब लोगों को ये समझने की ज़रूरत भी है कि जिस तरह से बाहर से जो चीज़ें मंगाई जा रही हैं, अगर उन लोगों ने इस तरह से शिकार कर कर इनको ख़त्म ना कर दिया होता तो ये नौबत ही नहीं आती।
जी बिल्कुल।
खैर, अब हम कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और कार्यक्रम में डॉक्टर साहब समय है कुछ और सवालों का और हमारे किसान भाइयों तक कुछ और जानकारी पहुंचाने का। विनोद जी, तो कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करेंगे अब नई समस्या जो इन जी।
हम्म बिल्कुल। हाँ, और जो हमारे श्रोता हैं वो जानना चाह रहे हैं कि जो अभी हमारे फल वृक्ष हैं, फल जिन पे आए हुए हैं या फल जिनसे हम ले रहे हैं, तो उनकी देखभाल के लिए अभी हमें क्या क्या करना है।
हम्म हम्म।
बिल्कुल, मैं एक एक करके बताता हूँ। जैसे ये प्रोग्राम में मैं दो फसल पे चर्चा कर रहा हूँ,
Kinoo और
हम्म हम्म।
एक तो किन्नू है और दूसरे
नींबू, दूसरा नींबू है।
नींबू।
नींबू है।
हम्म
तो इनका दोनों का फलत का जो समय है वो अलग अलग है। अगर हम बात करें नींबू की, तो नींबू जो दो प्रकार के होते हैं दोनों की, तो, मतलब जो कागजी जो अचार वाला नींबू होता है बड़ा वाला,
हम्म हम्म हम्म
हम्म हम्म।
उसकी तुड़ाई हो चुकी है।
जी।
छोटे वाले नींबू की तुड़ाई अभी चल रही है। तो किसान भाइयों को जो ध्यान देने की बात यह है कि इस तुड़ाई करते समय विशेष तौर से ध्यान ये रखें, तभी एक तो जो आपका नींबू हल्का पीला होने लगा हो
हम्म
हम्म हम्म।
उसको तोड़ दें, बिल्कुल पीला होने का ना इंतज़ार करें, क्योंकि उसको अगर आपको दूर दराज मंडियों में पहुंचाना है तब तक वो पूरा पीला हो जाएगा।
हम्म
हो जाएगा।
तो एक तो ध्यान ये रखें। दूसरा ये कि अगर उसमें कोई रोग ग्रसित, विशेष तौर से कैंकर ग्रसित अगर कोई पौधा है, अरे फल है,
हम्म
हम्म
तो उसको जरूर किसान भाई ग्रेडिंग करके, सॉर्टिंग करके उसको वहीं पे निकाल दें, क्योंकि जब आप मंडी में भेजोगे तो आपको दाम कम मिलेंगे।
हम्म
तीसरी महत्वपूर्ण फसल है कि आप पैकिंग बहुत अच्छी करें, क्योंकि जितना अच्छा आप पैकिंग करेंगे उतना अच्छा आपको बाज़ार में भाव मिलेगा। तो ये तुड़ाई से संबंधित रही है। ये किसी में नींबू की जो बात कर रहा हूँ, नींबू विशेष तौर से जो कागजी नींबू है उसमें एक रोग लगता है कैंकर।
हाँ। हम्म
तो कैंकर रोग पे किसान भाई जरूर नज़र रखें कि उससे क्या होता है, गुणवत्ता तो अंदर की नहीं, जूस की नहीं खराब होती है, लेकिन उसका जो देखना है वो खराब हो जाता है, अपीयरेंस खराब हो जाता है,
बाहर से बाहर। हम्म
हम्म हम्म।
तो बाजार भाव कम हो जाता है। तो इसलिए किसान भाइयों को उसका नियंत्रण जरूर करना है। तो इस समय वो जरूर आएगा। उसके नियंत्रण करने के लिए किसान भाई एक तो जब अगर कहीं ज़्यादा आ गया तो टहनी में उसके छोटे छोटे दाने दिखाई पड़ते ब्राउन कलर के,
हम्म जैसे
जी।
तो जिस टहनी में ज़्यादा उसको काट के निकाल दें, काट के निकाल, क्योंकि बारिश है तो
जंग लग जाता है लोहे में, बिल्कुल उसी तरीके से।
हम्म हम्म।
उसमें फंगस लगेगी, तो इसलिए जैसे ही टहनी काटें वैसे ही उसमें कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का या बोर्डो पेस्ट लगा दें।
हम्म लगा दें।
दूसरा ये है कि छिड़काव जरूर करें, उसमें स्ट्रेप्टो साइक्लिन एक दवा आती है, उसको उसको कॉपर ऑक्सीक्लोराइड के साथ मिला के 100 एम जी पर लीटर स्ट्रेप्टोसाइक्लिन और तीन ग्राम पर लीटर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का घोल बना के दोनों एक इकट्ठा मिला के अगर ये छिड़काव करते रहे किसान भाई तो जो कैंकर की समस्या इससे निजात मिल जाएगी।
दोनों को इकट्ठे मिला के।
तीसरी समस्या जो है जो दोनों में आ सकती है वो है एक जल प्रवाह निकलते हैं, क्योंकि बारिश बहुत हो रही है तो तने त, त, जो मुख्य तना होता है उससे अगर कोई कल्ला निकल गया उससे फल नहीं आएंगे, तो
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बिल्कुल।
किसान भाइयों को चाहिए उनको समय से निकालते रहें, लेकिन ये जरूर ध्यान रखें जब बारिश हो तब ना निकालें, क्योंकि बारिश होगी तो फफूंद फंगस वगैरह फैलने के कीड़े बीमारी फैलने का ज़्यादा चांसेस रहेगा।
फंगस बन सकते हम्म।
अगर वो नहीं निकालेंगे तो वो खाना तो बहुत लेंगे लेकिन उपज नहीं देंगे, तो वो वो किसान भाइयों को ध्यान रखें।
हम्म हम्म।
अब अगर
तो उनकी पहचान थोड़ा सा
वो क्या होता है, वो तिकोने होते हैं, वो एक निकलेंगे तिकोने होंगे और बहुत ज़्यादा उनमें ग्रोथ होगी
हम्म
तेजी से बढ़ेंगे।
हैं और तेज़ी से बढ़ेंगे। और दूसरे क्या होता है, वो मुख्य शाखा से निकलते हैं और फल लगते हैं जो चारों तरफ की जो शाखाएं बाहर से निकलती हैं उनमें फल लगते हैं।
हम्म।
तो किसान भाई पहचान लेंगे अगर तिकोने हो, कांटा लंबा हो, बहुत ज़्यादा उनकी वृद्धि हो
हम्म हम्म।
जल्दी जल्दी बढ़ रहे हैं।
रही हो तो ऐसे और मुख्य तना से निकल रहे हो तो ऐसे को उनको निकाल दें। ये दोनों में आ सकती है समस्या।
हम्म।
अब मैं किन्नों की अगर बात करूँ तो किन्नों में इस समय चूँकि फल लगे हुए हैं, फल में फल मक्खी का प्रकोप इस समय होने की पूरी संभावना है। तो पहला तो किसान भाई फल मक्खी का नियंत्रण की कोशिश जरूर करें, क्योंकि उससे फल गिरने की।
बिल्कुल।
दूसरी समस्या जो है आएगी फल गिरने की।
हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
फल गिरने की भी समस्या बहुत ज़्यादा होती है। इसके लिए किसान भाई अगर चाहें तो टू फोर डी दस से पंद्रह मिलीग्राम प्रति लीटर का घोल बना के अगर छिड़काव करेंगे, हार्टिकल्चर ग्रेड की आती है,
हम्म हम्म।
हाँ।
तो उससे ये फल गिरने की समस्या को रोका जा सकता है।
बिल्कुल।
फाइटोफ्थोरा का थोड़ा ध्यान रखें, अगर गोंद वगैरह निकल रहा है तो उसमें रिडोमिल का घोल डालें। इस तरीके से किन्नों के बागों का भी प्रबंधन किसान भाई
जी।
सही बात।
अधिक लाभ के लिए कर सकते हैं।
डॉक्टर साहब, बहुत ही अच्छी जानकारी आज आपने हमारे किसान श्रोताओं को दी Kinoo और नींबू के बागों के लिए। और विनोद जी, अब वक्त हो रहा है इस कार्यक्रम को यहीं पे विराम देने का, तो आइए अपने श्रोताओं को हम दे दें धन्यवाद।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में आने के लिए और इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए। तो सभी श्रोताओं को मेरा और विनोद जी का नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। लक्ष्य।